आज कुछ ऐसे फूलों वाले पौधों के नाम बता रही हूँ जो शेड में ग्रो होते हैं, जिन्हें तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं है। छोटे कंटेनर में, हैंगिंग बास्केट में बहुत अच्छे से आप इन पौधों को लगा सकते हैं। सिर्फ पाँच इंच के कंटेनर में ये पौधे गुच्छों में फ्लावरिंग करते हैं। और सबसे पहला पौधा है ये एंथोरियम का पौधा। ये अभी आपको नर्सरी पर सौ से डेढ़ सौ रुपये के बीच में मिल जाएगा। ये रूट के पास से डिवाइड होकर के इस पौधे को हम एक से दो, तीन, चार बना सकते हैं। वेल ड्रेन सॉइल में आप इसे लगाइए। तेज़ धूप में ये पौधे ख़राब हो जाते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखें। वेल ड्रेन सॉइल में लगाने का मतलब है कि cocopeat 40 percent, forty percent garden soil, twenty percent compost को मिला करके यदि आप लगाते हैं तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती रहती है। इसके फूल जब मुरझाने लगते हैं 20 से 25 दिनों तक ऐसे ही खिले रहेंगे। जब मुरझाने लगेंगे तो आप इसे कट कर दीजिए, वहाँ से न्यू ब्रांच आ जाएगी। ये है जेरेनियम। जेरेनियम के फूल गुच्छों में निकलते हैं और ये पौधे आपके पास जून जुलाई में यदि सर्वाइव कर जाएंगे तो हमेशा के लिए ये आपके गार्डन में रहेंगे। इन पौधों को आप कट कर दें जब इसके फूल मुरझाने लगें। सिर्फ इस बात का ध्यान रखें कि ओवर वाटर ना हो। ओवर वाटर से इसमें फंगस की प्रॉब्लम होती है और ये पौधे बहुत जल्दी मरने लगते हैं। ऐसे किसी कंटेनर में लगाइए जो छोटा हो, बड़ा ना हो। बहुत बड़े कंटेनर में ये ख़राब हो जाते हैं, छोटे कंटेनर में बहुत अच्छे से चलते रहते हैं। धूप से बचा करके रखना है, वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए। और जहाँ तक खाद की बात है, हर एक पंद्रह दिनों पर एक चम्मच वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट आप इसमें डाल सकते हैं। आप चाहें तो N P K nineteen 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 से स्प्रे कर सकते हैं, बहुत आसानी से आपको नर्सरी पर ये मिल जाएगा। ये जो फूलों वाले पौधे हैं ये परमानेंट की तरह भी ग्रो होते हैं यदि आप इन्हें बचा करके रख लेते हैं। अगला जो पौधा है यह है इंग्लिश आईवी। बहुत ही सुंदर हैंगिंग बास्केट में गुच्छों में ये लटक जाता है और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। इस पौधे को तेज़ धूप नहीं चाहिए, बल्कि धूप बिल्कुल भी नहीं चाहिए, सिर्फ ओपन में आप छोड़ दीजिए और वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए। बहुत ही सुंदर लगेगा देखने में, सकुलेंट टाइप की वैरायटी लगती है। इसकी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। अभी आप इसकी छोटी सी कटिंग लेकर यदि मिट्टी में दबा देंगे तो ये पौधे बहुत ही अच्छे से ग्रो होते रहेंगे। इंग्लिश आईवी का पौधा अभी आप नर्सरी से ले सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने भी इसे हैंगिंग बास्केट में लगाया है और ये सालों भर हरियाली देते हैं आपके गार्डन में। ये पौधे परमानेंट हैं, इन्हें एक बार लगा लेने के बाद आप यदि ओवर वाटर नहीं करेंगे तो हमेशा आपके गार्डन में चलते रहेंगे। इन पौधों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए कोई भी नाइट्रोजन युक्त खाद देना होगा, यानी कि आप वर्मी कंपोस्ट को रात भर पानी में भिगोइए और अगले दिन उसके पानी को यूज़ कर लीजिए। अगला है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर की वैसे बहुत सारी वेराइटीज़ आती हैं, इनमें से पब्स निकलते हैं अपने आप। उन पब्स को यदि आप सॉइल के ऊपर लेकर रख देंगे तो वहाँ से न्यू पौध डेवलप हो जाएगी। देखने में बड़ा ही खूबसूरत लगता है और गर्मियों में भी आपके गार्डन में हरियाली को ऐड करेगा। इन पौधों को आप अपने घर में ज़रूर लगाइए क्योंकि ये परमानेंट पौधे हैं।
यदि ये मरते हैं तो मतलब आपके तरफ से ही कोई गलती हुई होगी और एक ही गलती होती है और वो है ओवर वाटर। सभी पौधों की तरह यदि इसे डेली वाटरिंग करेंगे तो ये पौधे ख़राब हो जाएंगे, तेज़ सनलाइट में ये पौधे ख़राब हो जाएंगे। बस इसे दो तीन दिनों पर एक बार पानी दीजिए, वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए और खाद पंद्रह दिनों पर आप चाहें तो दे सकते हैं। अगला है डायंथस का पौधा। देखिए ये अक्टूबर से अभी तक यानी कि छः महीने से फ्लावरिंग कर रहा है मेरे गार्डन में। और इससे ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने का एक ही तरीका होता है कि जब आप अक्टूबर में इसे बीजों से ग्रो कर रहे हैं या इसकी कटिंग लगा रहे हैं, दिसंबर में जब ये पूरी फ्लावरिंग कर लेगा तो इसे अच्छे से कट कर दीजिए। फिर दोबारा ये फ्लावरिंग करेगा अभी फागुन के समय यानी कि मार्च में, और फिर इसे एक बार अच्छे से कट करेंगे यदि आप तो मई जून तक आप इस पौधे को बचा सकते हैं और लगातार छः सात महीने फ्लावरिंग ले सकते हैं। इसकी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। ये तेज़ धूप में पौधे ख़राब हो जाते हैं। इसके बहुत सारे कलर्स और वेराइटीज़ आपको ट्वेंटी रुपीज़ में नर्सरी पर अक्टूबर से लेकर फरवरी तक मिलते रहेंगे। हालांकि मार्च में भी मिल रहे हैं, लेकिन अब तक नहीं लगाया आपने तो अब ना लगाएं तो ज़्यादा बेहतर है। ये है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट की ये ड्रॉफ वाली वैरायटी है। इसे भी मैंने लगा रखा है हैंगिंग बास्केट में। यदि हैंगिंग बास्केट में आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, अदरवाइज़ छोटे कंटेनर में लगाइए। बिना देख रेख के शेड में ग्रो होता रहता है। इस पौधे को कोई ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं है, धूप पानी की ज़रूरत नहीं है। यानी कि पानी तो सर्दियों में मुझे लग रहा है टेन डेज़ पर भी देंगे तो ये सर्वाइव कर जाएगा। अगला है पोथोस। मनी प्लांट की एक वैरायटी है और इसे नियॉन पोथोस के नाम से जाना जाता है। इस पौधे को तेज़ धूप से बचाना होता है और ये देखने में बहुत ही सुनहरा कलर और बहुत ही खूबसूरत लगता है। छोटे कंटेनर में जब इसकी पत्तियां चारों तरफ से गिरने लगती हैं तो वाकई ये गोल्डन एक माहौल क्रिएट करता है। अगला है फर्न की वैरायटी। सर्दियों में ये ख़राब हो गया था, वापस से रीग्रो किया है मैंने। फर्न की बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं और उनमें से ये एक वैरायटी है। ये जब पूरा भर जाता है तो गुच्छों में इसके फूल निकलते हैं। जब आप छोटे कंटेनर में, राउंड शेप कंटेनर में लगाते हैं और चारों तरफ से इसकी पत्तियां, ये भी शेड में ग्रो होने वाला पौधा है। और अगला पौधा है ये पोर्चुलका। पोर्चुलका को धूप की ज़रूरत है, बिना धूप के ये ग्रो नहीं होगा। वीडियो में ये मैंने कवर कर लिया था इसलिए आपको बता दिया। छोटे कंटेनर में गुच्छों में फूल देते हैं पिटूनिया और पोर्चुलका, लेकिन इन्हें धूप की ज़रूरत पड़ती है, बिना धूप के ये पौधे ग्रो नहीं होते हैं। अगला जो पौधा है ये है पेंसी का पौधा, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये फूल तो आप अपने गार्डन में यदि लगा कर रखा होगा आपने तो आपको पता होगा कि छोटे-छोटे कंटेनर में गुच्छों में इसके फूल खिलते हैं और ख़ासकर जब हैंगिंग बास्केट में आप लगाते हैं और इसके फूल जब लटकते हैं देखने में बड़े ही मनमोहक लगते हैं। आपने नहीं लगाया तो वीडियो को शेयर कर लीजिए या सेव करके रख लीजिए। नेक्स्ट अक्टूबर नवंबर में इसके बीज मिलेंगे या कटिंग बीस रुपये में मिल जाएगी नर्सरी पर, आप ला करके ज़रूर लगाइए।
ये मनी प्लांट की ही एक मार्बल पोथोज वेराइटी है, इसे ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं है, ये शेड में बहुत अच्छे से ग्रो होता है। मेन एंट्रेंस के लिए यदि कोई पौधा ढूंढ रहे हैं कि आप अपने मेन एंट्रेंस पर जहाँ की धूप अक्सर अपार्टमेंट में नहीं आती है, कौन से पौधे लगाएँ, तो आप ये पौधे लगा सकते हैं। यह है बेगोनिया। बेगोनिया के बारे में आपने सुन रखा होगा कि धूप में ये पौधा ख़राब हो जाता है, इसे धूप की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस पौधे को छाया में ग्रो नहीं किया जा सकता। ऐसे जगह पे रखिए जहाँ ओपन में हो, सनलाइट ना मिले गर्मियों में, लेकिन इसके ऊपर ओपन आप यूँ कर सकते हैं, फिल्टर्ड सनलाइट मिलनी चाहिए। इस पौधे को ओवर वाटर से बचा करके रखना है। यह कैलनकोई शेड में गुच्छों में फूल देता है ये पौधा। वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए और छोटे कंटेनर में लगाइए। सालों भर फूल देने वाला पौधा है, पत्तियों से भी ग्रो होता है, इसकी कटिंग भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। ये हाइब्रिड वेराइटी है, इसकी देसी वाली वेराइटी भी होती है। हाइब्रिड में बहुत सारे कलर्स आते हैं और ये एक पत्ती भी यदि सॉइल में आप दबा देंगे तो आप देखेंगे तीन चार दिनों में उसकी जड़ें धीरे धीरे डेवलप हो रही हैं। अभी आपको करना क्या है कि यदि आपके यहाँ भी इसके फूल खिल रहे हैं तो अप्रैल में इसे आप कट कर दीजिए और उसके बाद शेड में रख दीजिए। फिर आप जो बरसात होगी बरसात में बचा कर रखेंगे, बरसातों के बाद इसमें खाद डालकर वापस रीग्रो करेंगे। यह है सिनेरेरिया। सिनेरेरिया शेड में ग्रो होने वाला और गुच्छों में फूल देने वाला पौधा है। ये कम से कम एक हज़ार फूल खिला देता होगा पाँच से छः इंच के कंटेनर में। इसके बड़े सारे कलर और वेराइटीज़ आती हैं, आप नर्सरी से ले सकते हैं। इसी में इसके बीज बनते हैं जिन्हें इकट्ठा करके रखा जा सकता है या फिर इन्हें कट करके अभी दो तीन महीने और आप फ्लावरिंग ले सकते हैं। ये जो जितनी भी कटिंग्स मैंने लगाई हैं ये पर्पल हर्ट की हैं। पर्पल हर्ट देखने में बड़ा ही खूबसूरत पौधा लगता है। और ये है स्टॉक के फ्लावर्स। स्टॉक के फ्लावर्स शेड में बहुत अच्छे से दो तीन महीने तक फ्लावरिंग करते रहते हैं, यानी कि दिसंबर से लेकर अप्रैल तक लगातार फूल खिलते हैं। इसमें कलर्स और भी आते हैं, इसको कोई ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है। बीज इसी में बनते हैं, आप उन बीजों को चाहें तो मैच्योर होने के बाद कलेक्ट करके रख सकते हैं। ये भी डाइंथस की एक वैरायटी है, दूसरा कलर है जो पहले मैंने दिखाया है वो कलर नहीं है। देखिए छोटे छोटे कंटेनर में कितने अच्छे से ग्रो हो रहा है। और यह है साल्विया, इसके दो तीन कलर्स आते हैं। साल्विया शेड में ग्रो होने वाला पौधा है और इसे धूप पसंद नहीं है। मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी देने का मकसद ये है कि छोटे जगह में भी जहाँ पर कि ज़्यादा शेड है, धूप नहीं है, वैसे में भी आप अपने gardening के शौक़ को पूरा कर सकते हैं। इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं ज़रूर आंसर करूँगी। मेरा एक और चैनल है एवरग्रीन गार्डन वन एम, आप उससे और जानकारी ले सकते हैं।